हाँ जय हिंद, आप सभी लोगों का स्वागत है national cobra cadet YouTube channel में। BSF Head Constable Ministerial और एएसआई के रिगार्डिंग मैं यह वीडियो बनाने जा रहा हूं। आप लोगों को तो पता चल ही गया होगा कि आपका जो है कि रिटर्न का एग्जाम का डेट आ चुका है, ठीक है। और आज है 2 जून 2023 और कल आपका 3 को आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा कि कब आपका रिटन एग्जाम है, ठीक है। तो अभी यह किसके रिगार्डिंग मैं बात कर रहा हूं, अगर आपको नहीं पता है तो चलिए मैं थोड़ा सा इसके बारे में जो है ये notification जो था, ये वैकेंसी जो थी इसके बारे में मैं आपको बता दे रहा हूं, फिर आपको और अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। फिर मैं इसके बारे में आपको और जो भी जानकारी होगा आप कमेंट कर दीजिएगा, बता दूंगा। यह जो था notification 22 जुलाई 2022 को, 22 जुलाई 2022 को रिलीज हुआ था, ठीक है। और इसमें क्या 312 Ministerial वालों के लिए था, 11 ASI STENO के लिए था। नोटिस में फिर चेंज किया गया कि सबसे पहले आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट हो गया, यानी हाइट, वेट, चेस्ट और Documentation, यह चार चीज होना था, जो कि चार चीज हो गया। फिर उसके बाद यह आया कि जब यह एडमिट कार्ड इसका रिलीज हो गया, नोटिस आ गया चेंज होने का, फिर इसके प्रोसेस के बाद फिर आपका रिजल्ट आया कि कितने लोग शॉर्टलिस्ट हुए, कितने लोग क्वालिफाई हो गए, उसका एक लंबा सा लिस्ट आ गया था 5-6 एमबी का, जो कि मैं टेलीग्राम में भेज दिया हूं। आप जाकर के वहां BSF HCM टाइप कर देंगे, सर्च कर लेंगे तो उसमें आ जाएगा। 21 दिसंबर 2022 से आपका पीएसटी और Documentation शुरू हुआ, जो कि जैन तक चला था, जनवरी 2023 तक। कि आपका रिजल्ट आ गया। रिजल्ट कब आया? मार्च में आया। फिर उसके बाद से मार्च के बाद से सब कुछ बंद था, कुछ नहीं पता चल रहा था। तो फिर क्या पता चला है कि अभी को notification 1 जून 2023 को जारी किया गया BSF के द्वारा कि आपका रिटन एग्जाम है। कैसे होगा? अब जो पहला notification था उसमें लिखा हुआ था या तो आपका ऑनलाइन होगा या तो ऑफलाइन हो सकता है, तो एमआर बेस पे या तो आपका कंप्यूटर बेस पे हो सकता है। तो इसमें क्लियर कर दिया गया है कि आपका Computer Based Test होगा, आपको जो जो सेंटर रहेंगे वहां वहां भेज देंगे। और एग्जाम का डेट भी क्लियर कर दिया है, 17 जून और 18 जून को है, दोनों लोगों का, Ministerial वालों का और एएसआई के लिए। आप बस थोड़ा सा इंतजार करिए, कुछ घंटों बाद आपका एडमिट कार्ड भी आ जाएगा, आप वहां से जाकर के चेक कर लीजिएगा। उसका भी मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा। फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हुआ था 8/8/2022 से 6/9/2022 तक चला हुआ था, ठीक है। तो बस यही इंफॉर्मेशन देना था, बाकी तैयारी वैयारी जिसकी जैसे रही होगी, अब अपना आपको लड़ना है। वही सिलेबस में क्या था आपका, हिंदी इंग्लिश, हिंदी या इंग्लिश था, ऑप्शनल था, जनरल इंटेलिजेंस था, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड था, क्लरिकल एप्टीट्यूड और बेसिक कंप्यूटर, सब 20-20 मार्क्स के थे। इसमें जनरल नॉलेज, जनरल अवेयरनेस नहीं था। मिलते हैं आपसे इसी के साथ नए वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो किस बारे में आएगा, आपका admit card, admit card download करके आपको बता दूंगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो फॉर जय हिंद।